नमज़का दोस्तों आप सभी कहिए हैं कैसे चलाना बहुत उस्वागत है दोस्तों आज किसी वीडियों में आपको ताउंगा जैसे आप कोई अप्लिकेशन प्लेश्टोर से इस्टॉल करते हैं या आप कोई एपी के फाइल इस्टॉल करते हैं तो एरर आता है एप नॉट दोस्तों जैसे ऐसा एरर आपको मोबाइल में आता है कोई अप्लिकेशन आप इस्टॉल नहीं कर पाता है तो इस प्रोब्म कैसे सॉल कर सकते हैं चलिए बताएता हूं दोस्तों वीडियो सुरू करने सपहले आप से कहना चाहूंगा अगर आप ने भी तक मेरा चैनल सब्स पर करीजिए और पर लाइकम प्रसक्राइब नवीडियो की न परस्ट पहले आप पहले आपको मिले चलिए सुरू करते हैं दोस्तों सासर पहले हमें यहां देखे सेटिंग्स पर चलना यहां पे क्लिक करना है और यहां पर्मिशन मैनेजमेंट नौटकेशन एकसेश एपस with user success यह उस्टो करा हमें यहाँ permission management यहाँ पे क्लिक करेना है और आप लोगों देश सकते हैं auto start floating window desktop sort कर यह उस्टो करा दोस्तो यहाँ पे देखें जो उस्टो करा install unknown apps हमें यहाँ पे क्लिक करेना है और यहाँ पे मेरे mobile की इतनी सारी application सो कर रही है हमें यहाँ ऊपर क्लिक करेना है और दोस्तो अगर आपके mobile में disabled है तो आपको यहाँ देखें चाहिए आप all पे कर दीजिए चाहिए आप enabled वाले पे क्लिक कर सकते हैं दोस्तो बस आपको इतना यहाँ पे कर देना है फिर यहाँ से जयका जाना है फिर हमें प्रोफाइल वाले पे क्लिक करना है और यहाँ पे देखें प्रोटेक्ट हमें यहाँ पे क्लिक करना है, दोस्तों आप लोग यहां पे देख सकते हैं, यहां तरन आफ कर देता हूँ, यहां तरन आफ कर देता हूँ, दोस्तों यहां देखें, जो दो सेटिंग थी, आउन थी, मैंने इसे आफ कर दिया हूँ, फिर यहां से बैक आना है, फिर चलिए यहां वाले पे क्लिक करना है यहां पे क्लिक करेता हूं और यहां पे आपसंसोगरा है Google Play Protect हमें यहां पे क्लिक करेना है दोस्तो फी यहां हमें यहां सेटिंग्स वाले पे क्लिक करेना यहां उपर दोस्तों यह देखे दोनों off है दोस्तों इसे off ही रखना यहाँ से बैक आ जाते हैं दोस्तों इतना यह सब करने बाद आपकी problem solve हो जाएगी अगर फिर भी problem नहीं solve होती ही तो आपके एक setting और देख लेना है इस को लोगे के नीचे आते हैं और यहाँ आप सुखा RAM and storage space यह आपको यहाँ पे क्लिक कर देना है और यहाँ देखे RAM, total space, available space आपको यह चेक कर लेना है आपका available space है की नहीं क्योंकि जितनी आपकी देखे application की MBGB जो भी है उतना यहाँ पे available होगा तभी आप install कर पाएंगे नहीं ऐसा ही रगाएगा आप not install it दोस्तों आपको यहाँ available space देख लेना है अगर यह आपका available space ज़्यादा नहीं है तो आपको देखे वीडियो अपने mobile gallery की वीडियो डिलीट कर देना है और जो आपकी देखे कोई application जो user नहीं कर रहे हैं उनको डिलीट कर देना है इसी तरह आप अपनी problem को solve कर सकते हैं दोस्तों मेरी जानकारी आपको कैसी लगी लाइक कमेंट करके जो बताइए दोस्तों अगर आपको और कोई जानकारी चाहिए कमेंट करके मुझसे पूँच सकते हैं मैं जोरी फिला दूंगा चलिए मिलते हैं नेक्स प्रीडियो में दो तक लिए चेहीन चेह भादत